नमस्ते प्रणाम, मैं Khesari Lal Yadav और मैं आ रहा हूँ 8 मई 2024।
तो Khesari Lal Yadav बहुत ही जल्द जा रहे हैं karakat, लेकिन Pawan Singh के लिए नहीं जा रहे हैं मेरे भाई। किसके लिए जा रहे हैं, क्या है पूरी जानकारी सबूत के साथ आपका भाई इस वीडियो में आपको बताएगा। बस रिक्वेस्ट यही रहेगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल से नहीं जुड़े होंगे subscribe करके जरूर जुड़ जाइएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की जानकारी। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल Bhojpuriya Jahan में। आज के इस वीडियो में आप लोग को Khesari Lal Yadav से जुड़ा बहुत ही खास जानकारी बताने वाले हैं। आप लोगों को बता दें मेरे भाई की karakat जो लोकसभा सीट है अभी सबसे बड़ा हॉट सीट बना हुआ है, लेकिन आप लोगों को बता दें कि यहां पर सभी स्टारों को लेकर काफी ज्यादा चर्चा चलाया जा रहा है। जैसे कि आप लोगों को बता दें कि Pawan Singh जब से निर्दलीय चुनाव लड़ने का अनाउंस किए हैं तब से पूरा ये karakat loksabha सीट ट्रेंडिंग में आ गया है एक तरह से कहा जाए तो। और यहां पर आप लोगों को बता दें कि काराकाट में Pawan Singh के विपक्ष उपेंद्र कुशवाहा को माना जा रहा है और उपेंद्र कुशवाहा Pawan Singh के विरुद्ध में सभी भोजपुरी के बड़े सुपरस्टारों को उतार रहे हैं, जिसमें से पहला नाम है रवि किशन, दूसरा नाम है मनोज तिवारी, तीसरा नाम है अक्षरा सिंह, चौथा नाम है दिनेश लाल यादव निरहुआ और एक बॉलीवुड के कलाकार कंगना रनावत। यानी कि ये पांचों आ रहे हैं Pawan Singh के विपक्ष में उपेंद्र कुशवाहा के प्रचार करने के लिए, जो कि बहुत ही भव्य लड़ाई यहां पर होने वाला है मेरे भाई। यहां पर तो एक भोजपुरी के बड़े सुपरस्टार Pawan Singh हो गए, दूसरे तरफ पांच भोजपुरी के सुपरस्टार, लेकिन तीसरे व्यक्ति का तो चर्चा ही नहीं चल रहा है, जिसका नाम है राजा राम कुशवाहा, जो कि आरजेडी के प्रत्याशी हैं और आरजेडी से सबसे गहरा संबंध किसी भोजपुरी सुपरस्टार का है तो वो है Khesari Lal Yadav. जी हाँ मेरे दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि Khesari Lal Yadav इसी के वजह से अभी तक काराकाट में Pawan Singh के चुनाव प्रचार में नहीं गए, क्योंकि Khesari Lal Yadav पे अनेक प्रकार के दबाव है, जैसे कि आरजेडी के तरफ से दबाव, क्योंकि वहां पर आरजेडी के भी एक नेता खड़ा हुए हैं, दूसरे में पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री का दबाव, जो कि निरहुआ भाई हो गए, मनोज तिवारी भी भैया हो गए, रवि किशन भैया हो गए, मतलब सभी लोग का दबाव। एक तरफ वो सभी अपने सीनियर कलाकारों का विपक्ष बनना पड़ेगा, दूसरे तरफ अपने भाई तेजस्वी यादव का विपक्ष बनना पड़ेगा। इसीलिए Khesari Lal Yadav बिल्कुल से शांत हैं और बस इंटरव्यू के माध्यम से ही Pawan Singh का साथ दे रहे हैं। खैर Khesari Lal Yadav ये बहुत अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि कहीं पर भी जाकर किसी कलाकार के प्रति प्रचार करने के बाद ऑडियंस भी बढ़ जाती है, लगता है कि चलो खेसरिया तो उसको प्रमोट करता है तो हम खेसरिया के गाना क्यों सुने। यानी कि जो बीजेपी के चाहने वाले हैं वो Khesari Lal Yadav से नाराज हो जाएंगे, और कहीं Khesari Lal Yadav राजा राम सिंह के लिए जाते हैं तो फिर जो Pawan Singh के चाहने वाले हैं वो नाराज हो जाएंगे। इसलिए खेसारी भैया किसी के चुनाव प्रचार में ना जाए, यही सबसे बढ़िया रहेगा। लेकिन कहीं ना कहीं खेसारी भैया सूत्रों के हवाले से ये पता चल रहा है कि हो ना हो राजा राम सिंह के प्रचार में जा सकते हैं, और कहीं राजा राम सिंह के प्रचार में Khesari Lal Yadav चल गए तो फिर तो समझ जाइएगा भैया कि Pawan Singh का नैया यहां पर डगमग हो जाएगा। खैर आप लोगों का क्या कहना है, क्या Khesari Lal Yadav को राजा राम कुशवाहा के प्रचार में जाना चाहिए जो कि आरजेडी के कैंडिडेट है, या Pawan Singh के चुनाव प्रचार में जाना चाहिए? comment बॉक्स में एक अपना राय, एक लाइन जरूर लिखिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए सभी दोस्तों को दिल से धन्यवाद।